नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, हमारे परमानेंट प्लांट बहुत अच्छी flowering कर रहे हैं, पर जैसे जैसे Winter आता है इनकी flowering कुछ कम होती जाती है। तो इसमें समय जो है October के महीने में हमने Winter की तैयारियाँ करनी है, कुछ प्लांट कटिंग से लगाने हैं, कुछ प्लांट सीड से लगते हैं। जो प्लांट हम सीड से इसमें October के महीने लगाए जाते हैं, मैं उनके बारे में आपसे बात करूँगी, क्योंकि हम जिन नर्सरी से कितने प्लांट लाएँगे तब भी वो कम पड़ते हैं, और अगर हम घर में सीडलिंग करते हैं तो हम कुछ प्लांट किसी को दे भी सकते हैं, गिफ्ट भी कर सकते हैं। और हमारे गार्डन में तो ये इतने सारे फूल के प्लांट हो जाते हैं कि जगह भी कम पड़ने लगी धीरे धीरे। तो बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं। आप भी सीड से बहुत सारे प्लांट इस समय लगा सकते हैं। मैं उन सबके नाम बताने वाली हूँ आपको। पहला प्लांट सर्दियों के लिए जो इसमें हम सीड्स लगा सकते हैं वो गेंदे का प्लांट है दोस्तों, क्योंकि जो गेंदे खिलने लग गए हैं ये तो जुलाई अगस्त में ग्रो किए हुए गेंदे हैं। जो अभी हम लगाएँगे वो हमारे जनवरी के आसपास खिलने हैं, क्योंकि किसी भी प्लांट को अगर आप लगाते हैं तो तीन महीने साढ़े तीन महीने का टाइम लगता है उनको अच्छी flowering आने पर। तो अभी लगाएँ क्योंकि हमारे पास लॉन्ग टाइम तक ये प्लांट बने रहते हैं, बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। इन्हीं में जो प्लांट सूखते हैं, आपके जो फूल सूख जाएँगे, इनको भी अगर तोड़ के गिरा देंगे तो आपके नए प्लांट आसानी से रेडी हो जाते हैं। तो पहला प्लांट जो इस समय हम लोग लगाना चाहिए वो है गेंदे का प्लांट। सेकंड नंबर पर जाफरी का प्लांट लगा सकते हैं। इसके फूल जो होते हैं गेंदे के फूल से थोड़े छोटे होते हैं और डबल कलर होते हैं इसके अंदर, रेड और येलो मिक्स। और उसके अलावा आजकल तो बहुत सारे सिंगल रेड कलर की जाफरी भी आने लग गई है। तो ये जो ये प्लांट होता है ये बहुत ठंड में खिलता है, मतलब ठंड का जब ज़्यादा होती तब, तो इसलिए अभी इनके प्लांट लगाएंगे तो अच्छी ग्रोथ ले लेंगे ये प्लांट। तो इनको भी अब लगा देना चाहिए, बहुत अच्छा समय है। तो इस समय जो है इसके फूलों को भी हम लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास पिटूनिया के सीड्स हैं, चाहे हाइब्रिड हो चाहे देसी वैरायटी, अब थोड़ी ठंड पड़ गई है, इनके सीड्स को लगाना चाहिए। तो बहुत अच्छी तरह आपके पास इसके प्लांट बन सकते हैं। ये प्लांट जो है मेरे पास तो लास्ट ईयर जो है जहाँ जहाँ जगह निकली सब अपने आप, ऐसी बात नहीं, हाइब्रिड प्लांट भी, ये वैरायटी भी अगर आपने सीड संभाल के रखी है या फिर आप बाजार से लाए हैं तो लगाएं, बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं इसके भी। नेक्स्ट इस समय दोस्तों हम हॉली हॉक के प्लांट लगा सकते हैं। हॉली हॉक में इतने फूल आते हैं, अगर आपने इसको ज़मीन में लगा दिया तो आप इसके फूल गिन नहीं सकते, एक प्लांट पर इतने फूल होते हैं। तो हॉली हॉक के प्लांट को भी इस समय हम सीड से ग्रो कर सकते हैं। ये प्लांट जो है सीड से ही ग्रो किए जाते हैं और कई बार नर्सरी में मिलते भी कम हैं। तो इसके सीड ले आई हैं, चाहे सिंगल पेटल ही क्यों ना हो, बहुत सुंदर लगता है। मेरे पास भी दो तीन वेराइटी के इसके सीड्स हैं, उनको मैं लगा दूंगी इस समय। दोस्तों, येलो कॉस्मोस तो हमारे गार्डन में पूरी साल खिलता रहता है। इसके फूल तो ये वाले भी जो सूखेंगे इनको डाल देंगे आप, फिर से ये नए प्लांट इसके रेडी हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा ठंड होने के समय कुछ समय तक इसकी flowering रुकती है, बाकी ये पूरी साल flowering करता है। पर इसके साथ साथ येलो कॉस्मोस के साथ साथ जो है Winter कॉस्मोस अलग से आता है। उसके फूल इस तरह के होते हैं और उसके पत्ते भी थोड़े पतले होते हैं। ये कई कलर में आता है, ये मिले तो ज़रूर लगाएं। ये इतना सुंदर प्लांट है कि आपका देख के मन मोह जाएगा, आपका मन खुश हो जाएगा इस प्लांट को लगा हुआ देखकर।
दोस्तों, डहेलिया का प्लांट अभी October का महीना चल रहा है तो October के महीने में थोड़ी बहुत ठंड पड़ने लग जाती है। तो अब इसके जो सीड्स अगर आपने संभाल रखे हैं, नर्स बाज़ार से लाए हैं तो लगा दीजिए, ये भी लगाने का अच्छा समय होता है इसको डहेलिया के प्लांट। उसके अलावा कटिंग से तो हम तैयार करते हैं, पुराने प्लांट हैं तो कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं और सीड से भी इस प्लांट को लगाने का बेहतरीन समय होता है। दोस्तों, साल्विया जो है ये Winter में बहुत अच्छी flowering करने वाला प्लांट होता है। इसकी अगर देसी वैरायटी मिलती है तो वो पूरी साल flowering करती हैं, हाइब्रिड वैरायटी Winter में करती है। इसकी जो भी ये फूल सूखते हैं इनसे नए प्लांट बनते हैं। इसके अलावा आपको एग्रीकल्चर की शॉप में इसके आसानी से इसकी जो है सीड्स मिल जाते हैं, तो इसको भी इस समय ले सकते हैं। दोस्तों, इसका नाम सदाबहार हुआ, बिंका हुआ, तो ये जो है पूरे साल ग्रो होते हैं। बहुत ठंड में इसकी प्लांट को आपको सेव करना पड़ेगा, तेज़ जो, जो रात की उस पाला पड़ता है उसे बचाना हुआ। बाकी ये प्लांट जो है पूरी साल चलते रहते हैं, तो इनके भी सीड इस समय हम ग्रो कर सकते हैं। वैसे इसका अच्छा समय जो होता है फरवरी मार्च का होता है इसका, पर मेरे गार्डन में ये पूरी साल चलते हैं इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपके पास डेंथस वगैरह के सीड्स हैं, इसके सीड्स ब्लैक ब्लैक कलर के होते हैं और ये भी आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, तो इनको लेकर हम लगाएंगे तो बहुत सारे प्लांट इसके हमारे पास बन सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा सर्दियों में ढेरों फूल देने वाला प्लांट है। दोस्तों, ये गजानिया है, इसके भी जो फूल सूखते हैं उन फूलों को संभाल के रखा है, तो इसमें ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा मार्केट से भी इस समय से ग्रो प्लांट इसकी सीड लाकर हम लगाते हैं तो लग जाएंगे आसानी से। ये एलाइसम है। एलाइसम के जो होते हैं छोटे छोटे फूल होते हैं, पतले पतले पत्ते होते हैं, तो इसको भी इस समय हम ग्रो कर सकते हैं। ये भी इसका अच्छा समय होता है सर्दियों में, बहुत सुंदर सफ़ेद कलर के फूल और मल्टी कलर भी होते हैं। मेरे पास वाइट ही कलर था। दोस्तों, रंग बिरंगे रंग लिए हुए देखिए ये हैं आइस प्लांट। आइस प्लांट के जो होते हैं इसके सीड भी बहुत आसानी से ग्रो होते हैं, बिल्कुल बारीक बारीक सीड होते हैं। इनको इस समय हम लगा सकते हैं। देखिए इस तरह के सीड होते हैं इसके, तो इनको इस समय लगाया जा सकता है। और इसके सीड को अगर आप लगाएंगे तो उसमें जिसमें जिसमें भी लगाएंगे मिट्टी बहुत जो है वेल ड्रेन होनी चाहिए, उसके अंदर पानी नहीं रुकना चाहिए, क्योंकि इसकी सीड जो है ज़्यादा पानी से अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। वैसे तो किसी भी प्लांट की आप सीड लगाएँ तो उसकी सॉइल को जो है वेल ड्रेन बनाना हुआ। दोस्तों, ये देखिए, ये मेरे लास्ट ईयर कैलेंडुला के सीड हैं, इनको मैं अभी ग्रो करके दिखाती हूँ आपको। तो कैलेंडुला के सीड को इस समय ग्रो करेंगे तो ये इतनी अच्छी क्वालिटी के मेरे पास डबल कलर हैं, इसमें बीच में किसी के बीच में जो होता है ब्लैक होता है, पत्ते जो है येलो हैं, तो इस तरह की बहुत सारी वेरायटी है। इसमें आप सीड ग्रो करेंगे तो इसके रिजल्ट हम कुछ समय बाद आपको दिखाते रहेंगे। Winter इन प्लांट्स के बिना पूरा नहीं होता। दोस्तों, ये मेरे संभाले हुए सीड हैं, एनुअल क्राइसेंथेमम वाइट और एनुअल क्राइसेंथेमम येलो, ये दोनों ही कलर आपको हर जगह मिल जाएंगे बाग बगीचों में। और इस समय जो है इनको लगाया जाता है, ये बेहतरीन समय होता है। अगर आपके पास नहीं है तो इसके जो है सीड्स आप ले आएँ और लगाएं, तो आपको Winter में आपका मन खुश करेगा, क्योंकि इतने फूल खिलते हैं इनके अंदर कि मन को बहुत अच्छा लगता है। तो ये प्लांट आप लगा लें, बेहतरीन समय है। मैंने सीड पॉट ही संभाल दिए थे। देखिए ये सूखा हुआ फ्लावर है, ये पेपर फ्लावर होता है, इसके जो सूखे हुए फूल हैं वो गिर टूट गए हैं तो इस तरह से दिख रहे हैं। तो इनको भी हम इस समय ग्रो कर सकते हैं। ये October का महीना है, क्योंकि इस समय जो है मैदानी क्षेत्रों में मौसम थोड़ा सामान्य हो जाता है तो वहाँ के लिए अच्छा समय होता है, क्योंकि Winter के flowering प्लांट जो होते हैं बहुत ज़्यादा गर्मी में ग्रो नहीं हो पाते। इस समय भी अगर आपके यहाँ गर्मी ज़्यादा हो रही है तो ग्रो करने के बाद, लगाने के बाद जो है उसको बहुत तेज़ सनलाइट में या सिर्फ मिट्टी को, मिट्टी में जो होती है उसे पानी नहीं सूखना चाहिए, उसका पानी ना सूखे, मॉइस्ट सॉइल रखें हर समय उसको, और बिल्कुल कीचड़ नुमा भी सॉइल नहीं होनी चाहिए। इस बात का ध्यान रखेंगे तो बहुत अच्छा जर्मिनेशन रेट रहता है, आपके घर के ही सीड से बस हो सकता है ऐसा। दोस्तों मेरे पास ये देखिए ब्लैक ब्लैक जो सीड हैं ये डायमॉर्थिका के हैं, इसके भी पिंक कलर की वैरायटी है, ये भी बहुत सुंदर फूल खिलते हैं सर्दियों में, इसके ढेरों फूल आएंगे इसके अंदर। दोस्तों सीड ग्रो करने के लिए कई तरीके हैं। इनको जो है जिसमें आप ग्रो करेंगे तो या तो किसी प्लांट में आपका पहले से प्लांट लगा हुआ है प्लांटर में, उसमें लगा, उसमें भी ग्रो कर सकते हैं, उसमें भी ग्रो हो जाते हैं प्लांट। पर इस तरीके से ग्रो करने से हमको बहुत ज़्यादा पता चलता है कि हमारे प्लांट हम कब ग्रो कर रहे हैं। प्लांट ग्रो करने से पहले हमेशा अपनी सॉइल को जो है आप इसमें मैंने मिला दिया है मिट्टी, हमारे एरिया की मिट्टी ज़रूर मिलानी चाहिए, वो मिट्टी मिलाई है। और थोड़ी सी कंपोस्ट, मैंने मेरी पहले से सॉइल जो है कंपोस्ट वाली थी, मैंने अभी इसमें कुछ नहीं मिलाया पर पहले मिला रखा है। इसमें थोड़ा रेता मिला हुआ है, बजरी और जो है कंपोस्ट है और हमारे गार्डन की एरिया की सॉइल है। इसके अलावा जो मेरे किचन वेस्ट की जो कंपोस्ट हुई थोड़ी मात्रा में वो भी होगी। तो इसको जो है अच्छी तरह से कोई भी इसमें डेले वगैरह ना रखें और अगर आपके पास समय है तो उसको छान लें, छान के और भी अच्छा रहता है रिजल्ट, क्योंकि इनकी बहुत कोमल होते हैं ये सीड्स। जब ये जर्मिनेट होने के लिए जो मीडियम होता है जितना हल्का होगा उतनी जल्दी ये ग्रो होंगे। तो मैंने जो है इनको अच्छे से गुड़ाई करके ऊपर से बड़े-बड़े पत्थर जितने भी थे वो सब हटा दिए हैं। उसके बाद जो है इसमें ये देखिए मैंने इस पर जो है कैलेंडुला के सीड डाल दिए। कैलेंडुला के सीड ऐसे दिखते हैं, बहुत ही आसानी से जर्मिनेट हो जाएंगे। इसके बाद जो है इसके ऊपर हम इस तरीके से कोकोपीट अगर आपके पास है तो वो रख दीजिए, क्योंकि ये हल्का है। जितना हल्का मीडियम आप लेंगे उतनी जल्दी आपके सीड जर्मिनेट होंगे। ये मैं इसको पूरा इस तरह से कवर कर देती हूँ। इस तरफ मैंने डायमॉर्थिका के सीड डाल दिए हैं, दो इसको भी हम इसी तरह कवर कर देंगे। और दोनों तरफ जो है एक एक कागज़ की जो पुट्ठे की उस पर जो होती है कार्डबोर्ड जो है उस पर आप लिख के लगा सकते हैं या लकड़ी की स्टिक पर लगा सकते हैं कि आपने ये सीड किस दिन ग्रो कर रखे हैं, आज की डेट डाल देंगे और उसका नाम लिख देंगे, जिससे कि हम इन जो सीड्स की केयर जो लगाएंगे उसकी जो है सैपलिंग की उसी तरह से केयर करेंगे। क्योंकि आइस, जैसे मैंने बताया कि आइस प्लांट को बहुत ही कम पानी चाहिए होता है, क्योंकि वो सेकुलेंट प्लांट होते हैं, तो इसलिए जो है उनमें पानी ज़्यादा ना पड़े। इसलिए हर प्लांट का हम अगर सीड का सीड का नाम लिख के रखेंगे तो हमें इससे बहुत हेल्प मिलेगी। दोस्तों आपका गार्डन में Winter में इसी तरह से फूलों से महका रहे, बहुत सुंदर सुंदर फूल खिलें, तो इसके लिए अभी आप उनके सीड लाएं और लगाएं। अगर आपके पास हैं तो उनको ज़रूर लगा देना चाहिए इस समय।
मैंने जैसे बताया, सीड लगाने के बाद हल्का हल्का पानी जो है स्प्रे बोतल से भी डाल सकते हैं और घास में थोड़ा पानी लेकर छिड़क भी सकते हैं। तो उससे बहुत आसानी से ये प्लांट जो है आपके यहाँ जर्मिनेट होंगे और इनको जो है आप दिन की धूप दीजिए। जर्मिनेशन जब छोटे छोटे सैपलिंग होने लग जाएँगी, रात को अगर इनको किसी पॉलीबैग से ढक देंगे तो और अच्छे रिजल्ट रहते हैं। और बहुत तेज़ सनलाइट में नहीं रखना है, सुबह की धूप दीजिए एक दो घंटे की, कुछ दिन में ही इनमें जर्मिनेशन होने लग जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।